बिस्मिले रमाने वहीं, स्वामी कुछ दियर स्टुडेंट्स, वेल्सम तो मैं चैनल, मैथेमेटिक्स इस माइ ड्रेंट, जल्दी से मेरा चैनल सुप्स्ट्राइब कीजिए, बैल आइकन को प्लिक कीजिए, ताकि आने बाले लेटेस्ट वीडियो आप लोग को एजिली मिल जाए, एंड फ्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, एंड फ्रेंड्स के साथ शो तीजिए, ताकि आपकी फ्रेंड्स के साथ भी अग्र मैथेमेटिक्स में प्रोप्लम है तो उन्हें भी हल्क मूह सके, मैं आपकी वोस्ट, पुशी, लेट्स पिमूव आवर स्टुडी, प करेंगा मैं है एक्सरिज 1.4, रेडिकल एक्वेशन्स हमिए्क्वेशन्स को सोल्ड करने के लिए पहले चूरे ओडावट पढ़ने होगी कि रेडिकल एक्वेशन्स क्या होते हैं, An equation involving expression under the radical sign is called the radical equation Radical equations कुनसे equation होती है? वो वाली equation जो के radical sign के अंदर हो वो वाली हमाँ पस radical equations कहलाती है Radical sign अब क्या होता है? Radical sign हमने 9 में भी पढ़ा Radical sign होता है ये Square root को हम बोलते है radical sign इस radical sign के अंदर जो equations होंगी जो terms होंगी तो हम उस equations को कह देंगे कि ये radical equations है इसकी example दी हुई है जैसे कि है Square root के अंदर x plus 3 is equal to x plus 1 जो ये इस side वाली equation है ये radical sign के अंदर है तो ये equation हमाँ पास radical equation हो जाएगा और ये वाली देखने ये दोनों side पर हमाँ पास square root है तो ये भी हमाँ पास radical equation है अब radical equation भी radical equation जो है उसकी भी next 3 types है जो हम discuss करेंगे First type है हमाँ पास equation of the type वो कुछ इस type ही होगी First type square root ax plus b is equal to cx plus t means एक side जो होगी उसकी वो होगी radical sign के अंदर first type में और जो दूसरी side पर होगी equation वो radical sign के अंदर नहीं होगी वो free from radical sign होगी तो वो हमाँ पास first type होगी हम इस type के दूसके question solve परते हैं question number है exercise 1.4 2x plus 5 is equal to square root 7x plus 16 हम इसे solve करते हैं इसके solve करने का तरीका question है हमें सबसे पहले जो है यह जो हमारे पास sign है इस side पर 7x plus 16 के उपर जो radical sign है square root है हमने इसको remove करना है फिर यह simple question बज़ेगे तो हम इसे लिए इसे solve करता हैंगे इसको जो remove करने के लिए हम क्या करते हैं दोनों side पर square ले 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 लेंगे अगर हम तो यह हमारा square root cancel out हो जाएगा हम लेते हैं square root on both sides यह मैंने square root लेना है 2x plus 5 square root sorry हमने लेना था taking square only square square लेना है because यह जो हमारा पास question है question के अंदर just square root दी गई है तो हमने square root को cancel करना है square root को cancel हम किस ताहसे कर सकते हैं अगर हम इसके उपर scare लेने अगर scare लेने के तो जो scare होगा वो scare root से cancel हो जाएगा तो इसलिए we scare root नहीं हम इज़ scare लेना है both side यह मैंने this side scare scare लिया मैं इस साइड भी स्केर लोंगे 7X प्लोस 16 प्रियों यहां पर लें यह यह मेने स्केर अभी जो स्केर होगा यह जो यह कतन कर देगा स्केर रोट और इस साइड पर हम यह फार्मॉला बन गया है A प्लस B टोल स्केर is equal to होता है A का स्केर गलएस बीका स्केर प्लस 2AB यह फार्मुला हम यहां पर यूज करेंगे 4X स्केर 25 and हम 2A कवल तर मेंगे 2 फार्मुले का and A क्या है 2X है and B क्या है 5 है तो इनको मुल्टिप्लाई कर लेंगे प्लस का फर्मूला है तो प्लस का 20X इस इक्वल टू ये जो है ये वाली तरण जो है 7X प्लस 16 ये जो है ये बाहिर आगी है इसके रूट से तो जस 7X प्लस 16 आ जाएगा अब 7X प्लस 16 को हम इस साइट पर ले आएंगे 4X स्केर प्लस 25 प्लस 20X 7X दूसरी साइट पर आकर माइनस 7X 16 दूसरी साइट पर आकर माइनस 16 इस इक्वल टू 0 4X स्केर 20X माइनस 7X इनको माइनस करेंगे तो हमाई पास आजाएगा 13X 25 माइनस 16 प्लस 9 आ जाएगा इस इक्वल टू 0 हमने इनको किया है माइनस और साइन जो है वो बड़ी टर्म का आगए अब इसको हमने फैक्टराइज करना है पेरिंग बनाने है पेरिंग बनाने का बहुत एजी ट्रिक है कोफिशेंट लेंगे उसको मटिपलाइक करेंगे तो आएगा 36 पिर हमने जो हैं दो ऐसे नमबर्स लेने हैं कि अगर उन दोनों को मल्टिपलाइक करें तो हमाँ पास 36 बने और उनको प्लस य माइनस करें तो प्लस 13 बने अगर हम 4 और 9 को ही ले लें तो हमारे पास ये वालब पियर जो है 4 प्लस 9 थर्टीन हो जाएगा प्लस का और मल्टिप्लाइ करने जो 36 तो हम ये वाली पियरिंग हमारी ठीक है तो हम ये वाली पियरिंग यहाँ पर यूज करेंगा 4x के प्लस 4x प्लस 9x प्लस 9 is equal to 0 यहाँ से common निकालेंगे 4x common आजाएगा and then x बचेगा प्लस 1 प्लस 9 यहाँ से common आजाएगा x प्लस 1 is equal to 0 4x प्लस 9 into x प्लस 1 is equal to 0 4x प्लस 9 is equal to 0 and x प्लस 1 is equal to 0 9 को हम दूसी साइड को लेकर जाएगे तो क्या हो जाएगा यह negative 9 and इसी तरह प्लस 1 को दूसी साइड को लेकर जाएगे minus 1 and 4 को डिवाइड कर देंगे x is equal to आजाएगा minus 9 by 4 and जो है x is equal to minus 1 अब हमने जो हैं रूर्स पाइंड आउट कर ली हैं नेक्स्ट in question पर हमें checking भी करने होते हैं कि हमारी रूर्स आई हैं कोई रूर्स हमारी extraneous होती है और कोई हमारी solution set में आती है अगर हमारे पार x की हमने value find out की है तो हम दुनों values को बारी बारी इस equation में x की जगापर put करके देखेंगे जो value put करने से left और right side का जवाब equal आज जाए तो वो हमारे पास solution set में आएगा आएगी वो वाली x की term x का जो हमने जवाब निकाल लिया x की जो root निकाल लिया वो solution set में आएगी और अगर कोई term ऐसी हो कि उसे x की वो वाली value जो हम put करें इस equation में तो left to right side का जवाब एक्वल नहीं आए तो वो हमारे पास extraneous root होगी और वो हमारे पास solution set में नहीं लिखे जाएगी इसलिए हम इसकी चेकिंग करते हैं question है पहले वो लिखेंगे 2x प्लस 5 is equal to 7x प्लस 16 और जो x की हमने root निकाली है वो हमारे पास पहली root निकली है minus 9 by 4 अब इस equation में जहाँ पर x है वहाँ वहाँ पर आपने minus 9 by 4 put कर देना है 2 minus 9 by 4 plus 5 is equal to 7 minus 9 by 4 plus 16 अब चेकिंग करते वक्त आप लोगों ने इस चीज़ का खयाल रखना है कि आप तो जैसे normally जो questions करते हैं तो आप यहाँ वाली चीज़ें यहाँ पर ले जाते हैं यहाँ वाली यहाँ पर ले आते हैं लेकिंग जब हम चेकिंग कर रहे होते हैं तो हमें यह वाली चीज़ें यहाँ पर नहीं लेके जाने हैं और यह वाली जो हैं टर्म्स को यहाँ पढ़ने लेके जाओं दोनों को साथ साथ सोट करना है और इसी तरह से सोट करते जाना है चेकिंग में इस तरह से करते हैं ठीक है अब हम मल्टिप्लाइ करते हैं माइनस 18 डिवाइड 4 प्लस 5 इस इक्वल 2 यह मल्टिप्लाइ करेंगे तो हमारे पास आजाएगा 7 मल्टिप्लाइ 9 करेंगे यहां लोग फार पास आजाएगा 63 डिवाइड 4 प्लस 16 एलसीम ले ले लेंगे यहां पर 4 एलसीम आजाएगा और 4 को 4 पे डिवाइड करेंगे 1 बन को मल्टिप्लाइड करेंगे 18 ते माइनस 18 प्लस इसके बटे में कुछ नहीं है, 1 है, 1 को 4 को डिवाइड करेंगे, 4, 4 को 5 से मुटिप्लाइड करेंगे, 20 20 प्लस का है, माइनस का 18 है, क्या आजाएगा हमाले पास 2 डिवाइड 4, यह कटर है 2 पे तो इसे काट देंगे, 1 बाइड 2 आगे अब इस साल कुसूर करते हैं, यहाँ पर भी अलसेम लेंगे 4 अलसेम आजाएगा, एन माइनस, 63 प्लस, इसके निचे कुछ नहीं है, 1 है, 1 को 4 पे डिवाइड करेंगे, 4, 4 को 16 से मुटिप्लाइड करेंगे, 64 अब है हमाई पास 64 प्लस का माइनस का 63, माइनस करेंगे, 1 बचे का और डिवाइड में 4 जो हमाई पास 1 बाइ 4 है, यह कंप्लीट स्केर है, 1 बाइ 2 का, तो हमाई पास जो है, लेफ्ट और राइट साइड का एक्वल जवाब आगे हैं, तो मतलब यह हमारे, यह एक्स की जो, यह बली रूट है, एक्स इक्वल तो माइनस 9 बाइ 4, यह स्लूशन सेट के अंदर अब माइनस 1 फूट करके देखेंगे, 2 माइनस 1 प्लस 5 इस इक्वल तो स्केर रूट 7 माइनस 1 प्लस 16, 2 बाइनस 2 प्लस 5, माइनस 2 प्लस 5 प्लस 3, इसी तरह से 7 मॉल्टिप्लाइ माइनस 1 माइनस 7 प्लस 16 प्लस का 16, माइनस का 7, क्या बनेगा है बस 9, और 9 कॉम्टिट स्केर है, 3 का, तो लेफ्ट और राइट साइड इक्वल आ गई है, मतलब x is equal to माइनस 1 है वो भी हमारे पास extraneous solution नहीं है, यह भी हमारे पास solution सेट में आएगी, हमारे solution सेट इस क्रिसन का क्या हो जाएगा, माइनस 1 एंड माइनस 9 बाइ 4 और यही हमारा अंसर हो जाएगा, नेक्स्ट हम question करते हैं इसी टाइप का question number 2 square root x plus 3 is equal to 3x minus 1 इसका भी हम क्या करेंगे हमने जो है square root खतम करनी है तो both sides हम square ले ले लेंगे, square root on both sides हमने क्या ले ले लेंगे, square root x plus 3 और यह आगया square is equal to 3x minus 1 और यह आगया square अब जो square है square root को cancel कर देगा, तो यहाँ पर क्या देगे x plus 3 is equal to, यह formula को लेगा, यह वाला a minus b whole square is equal to होता है, a का square plus b का square minus 2ab, यह वाला formula यहाँ पर खोलेंगे, 9x square plus 1 minus 2 formula का x और यह a और यह b, 3 to the 6, minus 6x और जाएगो, अब x plus 3 को हम दूसरी साइट कर ले जाएंगे, 9x square plus 1 minus 16 as it is, plus x दूसरी साइट पर जाकर minus x, plus 3 दूसरी साइट पर जाकर minus 3 is equal to 0, 9x square minus 6x minus x minus 7x, minus 3 plus 1, क्या जाएगा, minus 2 is equal to 0, अब जो है हमारे पास, यह हमारे पास करटी equation निकल आई है, अब हमने इसके क्या करनी है, पेरिंग करनी है, और उसके बाद हमने इसको, इसके x की हमारे पास roots निकल आएंगे, पेरिंग करने का बहुत ही असान तरीका मैंने आप लोग बताया है, आप लोग क्या करेंगे, x square का जो coefficient है, बो लेंगे, उसको multiply कर देंगे, constant term से, चीक है, मतलब minus 2 से, तो क्या आजाएगा, minus 18, अब हमने pairing करनी है, pairing हम किस तरह से करेंगे, one multiply minus 18, minus 18 में plus या minus करें, हमाई पास minus 7 नहीं आएगी, हमने वो दो numbers लेने हैं, कि उन्हों को हम add या minus करें, तो minus 7 नहीं अगर multiply करें, तो minus 18 नहीं वो दो numbers लेने, अब यह पहला pair हमने करेंगे, one से start करेंगे, one से को multiply करें 18 से, तो minus 18 में, अगर हम plus या minus करें, minus 7 कभी भी भी नहीं आएगा, यह pair रूंड हो गया, देन चलते हैं, two, nine, 18, अगर हम यह pair यूज करें, तो 18 नहीं भी आजाता है, और अगर हम minus करें, तो minus 7 भी आजाएगा, अगर हम plus का two रखें, और minus का nine रखें, तो minus 7 आजाएगा, यह pair हमारा ठीक है, और हम यह pairing यूज करने वाले हैं, nine x square, minus nine x, और plus two x, minus two is equal to zero, यहां चे कोमन निकालनेंगे, nine x कोमन आजाएगा, x minus one, plus two कोमन आजाएगा, x minus one is equal to zero, nine x plus two, x minus one is equal to zero, nine x plus two is equal to zero, and x minus one is equal to zero, nine x two, दूसरे साथ पजाएगार, negative two, and nine को डिवाइड कर देंगे, nine nine से cancel, x is equal to, किया आज़ गया, minus two by nine, इसी तरहां से, minus one दूसरे साथ पजाएगार, positive one, x is equal to one, अब हमने इसकी भी चेकिंग करनी है, उसी तरहां से, जैसे हमने पिछली क्वेस्टन में की, चेकिंग, चेकिंग करने के लिए हम यह क्वेस्टन लिखेंगे, यहाँ पर, x plus three is equal to, three x minus one, अब इसमें x is equal to one, हम यह पुट करेंगे इस इक्वेशन में, x plus three is equal to three x minus one, यहाँ पर हमने x की जगा पर, जहाँ जहाँ पर x है वहाँ पर, one put कर देंगे, three one minus one, three plus one, four, three one, three minus one, four जो है, complete square है, two का, three minus one, two, हमाई पर जो है, left or right side का, जवाब जो है, equal आ गया है, तो यह भी हमाई पर, जो है, solution set के अंदर आएगा, मतलब, हमाई पर, x की root निकली है, is equal to one, one हमाई पर, solution set के अंदर आएगा, next, हम दूसरी वेल्यू चेक करते है, x is equal to, निकले है, minus two by nine, question है, मारे पास, x plus three, and three x minus one, यहाँ पर, हमने put करना है, minus two by nine, plus three, square root is equal to three, into two by nine, minus one, as same learning is nine, minus two, or plus nine, which is the twenty-seven, is equal to three to the six minus six, by nine, minus one, twenty-seven में से, minus करें, two, twenty-five, divide nine, is equal to, यहाँ पर भी, else ने ले लेंगे, nine, minus six, minus nine बन्दा, nine, twenty-five, complete square है, five का, नाइन कम्प्लिट्स के रहे है, three का, minus six, minus nine, क्या आजाएगा, minus fifteen, divide nine, इसको काट देंगे, three, three, five to fifteen, three, three to nine, minus five by three, and यह है, five by three, अब हमाइकर, जबाब तर इको रहाई हैं, लेकिन, जो है, हमारे पास, plus और minus, का difference है, तो मतलब, बेशिक जवाब ठीक है, लेकिन, यह plus का है, और यह minus का है, तो यह हमारे पास, equal जवाब नहीं आया, तो यह हमारे पास, extraneous root होगी, solution set में, क्या आएगा, one, and जो है, हमारे पास, minus two by nine, यह हम लिखेंगे, small bracket में, और यह हमारे होगी, extraneous root, और यह हमारा, answer होगा, आज तक के लिए, इतना ही उमेद करते हूँ, आप लोग को lecture समझ आया होगा, तो प्लीज वीडियोज को, लाइक कर दिया करें, और मेरे चैनल भी, सब्सक्राइब कीचे, कि मैथेमेटिक्स इस माई ड्रीम, और पैल आइकन पर क्लिक कीचे, ताक आने वाली लेटेस्ट वीडियो, आप लोग को इसे लिए मिल जाए, और वीडियोज को लाइक कीचे, अपने फ्रेंट के साथ, शेर कीचे, ताक कीचे जिए, अपने वी स्टूरेंट्स को मैथ भी प्रोब्लम हो, तो वो लोग यहां से हेल्प ले सकें, अंटिल नेक्स टाइम, अपना बहुत सारा ख्याल रुखिएगा, अंटिल नेक्स टाइम, अलाहाफिज, बाबाई,